वेलकम टोल्डिस्टाइल लर्निंग और जैसे आपने देख रहे हैं यहाँ पर हम बात करने वाले से एंड टैल के वीच के डिफरेंस की और हम यह भी सिखेंगे कि यह दोनों वर्ड्स हम कहां पर यूज करते हैं कनफ्यूजिंग है से बोलना है ते बोलना है कब से बोलना है कबऴें बोलना है तो सार एक पर अभी सिजर करने वाले हैं बहुत dive और तोल्ड और जैसे आपको बता है यह दोनों जो वर्ड्स हैं हूं हम यूस करते एं किसी भी बताने के लिए कहने के लिए या को यूज करते हैं!!! इंगलिश में침 एंश और यूज करने की कन्डिशन क्या है वो मैं आपके बताती हूं जैसे कि टैल है। यूज कंदिशन में detto में से जब आपको किसी को कोई information देनी है या किसी से को information लेनी है तब आप telka use करेंगे दूसरा है, जब कोई instruction देना है किसी को या कोई आपको instruction दे रहा है तब उस condition में telka use होगा, वहाँ पर say का use नहीं होगा और तीसरा जब आप किसी को order दे रहे है या कोई आपको order दे रहे है या कोई कह रहा है कि आप ये काम करिए तो उस condition में हम use करेंगे tell का For example, जब हम information किसी को दे रहे है या किसी से कुछ information ले रहे है तो उस condition में क्या sentence हो सकता है For example, tell me about yourself हम यह नहीं कहते हैं, say me about yourself, right? हम कहते हैं, tell me about yourself. Did you tell about yourself? तो आप किसी को information दे रहे हैं, अपने बारे में. यदि आपको किसी और चीज के बारे में को information देनी है, तो आप कहा सकते हैं, tell me, where is your house? Tell me, where do you live? तौह आप कहा रह रहे है आपका घर कहा उसके बारे में information देनी है किसी टेक्नीलोजी से रेलेटिट lesser information देनी किसी भी information की condition में आपको टाय चाहिस करने है जब आपको und struck something दे रहा है या आप kسी को instruction दे रहा है अब यह नहीं कहते है I says her या I said her to turn off the TV because you are giving her order जब आप request कर रहे हैं तब आप say का use करेंगे जब आप order दे रहे हैं तब आप told का use करेंगे tell का use करेंगे इसका past form है told I told her lock the door आपने उसे order दिया कि दर्वाजा बन कर दे न तब आपने told का use किया अब हम देखते हैं कि say हम कभ यूज करते हैं हम say use करते हैं किसी चीज को exactly जो words है उस word में आप किसी को वो चीज कम्यूनिकेट कर रहे हैं बताने वाले हैं exact same words किसी और के कहे हुए words को आप exactly same किसी और के सामने कहने के कोशिश कर रहे हैं हम वह सोमत हैं या कोई चैनल करते हैं या कोई कोट परसन ने यदि कोई कोट दिया है आप सुनका बोल ने कौई भूल रहे हैं तो जब बोल रहे हैं उस खूहें आपने कोई ब्रह और ont Also कोई मैं करने है उस exact word वाले sentence के बीच में आपके starting और end में आपको quotation marks यूज करने है जैसे this is mine, she said उसने कहा ये मेरा है this pen is mine, I said मैंने कहा ये pen मेरा है ठीक है? तो ये मेरे words है ये मेरे words मैं किसी और के सामने कह रही हूँ या मैं exactly उन words को बता रही हूँ या मैंने किसी और से ये चीज़ कही और मैं आप third person को बता रही हूँ कि मैंने वहाँ क्या कहा था फिर use होता है, say का जो use होता है वो किसी expression को जो opinion होता है आपका जो भी opinion है उस opinion को बताने के लिए आप say का use करते है तो कोई भी opinion को express करने के लिए आप say का use करते हैं यह आपका opinion है कि वो बहुत अच्छी जगह है यह आपने observe कि वो जगह बहुत अच्छी है जरूरी नहीं है कि हर किसी को पसंदा है पर यह मेरा observation है कि वो जगह बहुत अच्छी है I would say that's a nice place I would say that's a nice brand I would say you can go there यह मेरे opinion है मेरी सलाह है और मेरे विचार है तो इनको मैं as it is इनके साथ में मैं quotation marks यूज नहीं करूँगी क्योंकि यह मैंने पहले नहीं कहा है यह मैंने opinion आपके सामने अभी रखा है quotation marks का use कप करते हैं जो already कही हुई बात को जब आप exactly repeat कर रहे हैं तो तब आप quotation marks का use करते हैं से का use हम कप करते हैं जो हमारी next condition है आपने दो चीज़े देखी पहला तो जब आप exact कोई quote आप बोल रहे हैं तब यूज करते हैं और दूसरा जब आप अपना opinion दे रहे हैं तब आप से का use करते हैं आप उसको किस तरीके से use करते हैं किन conditions में use करते हैं यह मैं आपको बताती हूँ से कर यूज करते हैं जब आप कोई बात share कर रहे हैं कोई idea share कर रहे हैं किसी की कही हुई बात को share कर रहे हैं पर आप किस से कह रहे हैं यह आप mention नहीं करते हैं उस बात में कि तो जैसे you don't mention whom you share the idea आपने किस के साथ में यह idea क्या बात है या जो भी quote है वो आपने share किया आप वहां पे उस व्यक्ति के बारे में कुछ भी नहीं कह रहे हैं जैसे john said he likes cake इसमें generally कह दिया है john ने कहा कि उसे cake पसंद है उसने किस से कहा यहां पे हमने mention नहीं किया पर जब आप tell का use करते हैं तब आप mention करते हैं कि जो बात कही गई है वो किस के सामने कही गई है किस से कही गई है ठीक है तो john told me यहां पे क्या हो गया वो मुझे बता रहा है john told me he likes cake john ने मुझे से कहा उसे cake पसंद है say में क्या था john said he likes cake कि उसने किसी को बता दिया john ने किसी से कहा किस से कहा यह confirm नहीं है पर john ने कहा सब ने सुना john ने कहा है कि उसे cake पसंद है पर किस से कहा यह confirm नहीं है पर यहां पर john मुझे कह रहा है यहां पर john किसी और person को भी कह सकता है john told ram he likes cake और john told someone he likes cake ठीक है तो हम जब told का tell का use करते हैं तो हम mention करते हैं कि हमने किस से कहा जब हम से का यूज करते हैं तो हम मैंशन नहीं करते हैं कि हमने किस से कहा जब से का यूज करते हैं तो हम टू जब हम यदि मैंशन कर रहे हैं इस पर्टिकलर व्यक्ति के बारे में कि हम किस से बात कर रहे हैं तो हम टू का यूज करेंगे ठीक है for example he said to me he said to me हम यहाँ पर two का यूज़ करेंगे he said to him that he is living he said to somebody that he is living ठीक है तो two के बाद someone का यूज़ करेंगे अगर आप say plus two and someone ठीक है next है for example Anthony said to me he has a new job Anthony ने मुझे बताया कि उसके पास एक नई जौब है उससे एक नई नोकरी मिली है Anthony said to me he has a new job tell plus someone जैसे हमने पहले एक्जाम्पल देखा कि हम tell का यूज़ कब करते हैं जब हम किसी को mention कर दे हैं पर उसमें हम directly person को mention कर देते हैं हम उसमें to का use नहीं करते हैं जदी हम को say के साथ में इसको use करना है तो हमें to लगा कर उस person का नाम लेना होगा या बताना होगा उसके बारे में tell plus someone आपने tell का use किया और directly someone जिसको आप refer कर रहे हैं उसके बारे में आप यहाँ पे लिख देंगे Peter told me that you got a house Peter ने मुझसे कहा कि तुमने एक घर ले लिया है अगर इसे sentence को हमें say में लगाना है तो हम बोलेंगे Peter said to me that you got a house Peter ने मुझसे कहा कि तुमने एक घर लिया है Peter told me Peter ने मुझे बताया that you got a house तो आपको समझने आया कि say और tell का use कप करते है say के साथ में हम to का use करते है say को exactly जब किसी और की word को आप किसी third person के सामने बता रहे हैं code कर रहे हैं तो आप उसे quotation marks के साथ में बताते हैं बिना किसी change कि जब आप उन words को या उनके sentences को बोल रहे हैं तब tell का use हम करते हैं जब आपको कुछ idea share करना है कुछ information आपको देनी है कुछ instruction देने या कोई order देना है तब हम tell का use करते हैं आज के लिए इतना ही अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले चैनल का नाम है old style learning थैंक यू